सब्सक्राइब कीजिए DHYEYA IAS channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, DHYEYA TV में आपका स्वागत है। मैं हूं ALOK PURANIK और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम ARTHIK MUDDEY। चुनाव खत्म हो चुके हैं मगर चुनौतियां नहीं। यह अलग बात है कि शेयर बाजार की चमक बढ़ी हुई दिख रही है। हाल के चुनाव के आंकड़ों के बाद मुंबई शेयर बाजार का सूचकांक इतना उछला कि शेयर बाजार में सूचीबद्ध कंपनियों की कुल कीमत में करीब छः लाख पचास हजार करोड़ का इजाफा हुआ, पर वास्तविक स्थिति इतनी चमकदार नहीं है। वित्त व्यवस्था के एक नोट में अर्थव्यवस्था में सुस्ती रेखांकित की गई है। आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक 2018-19 में सकल घरेलू उत्पाद के विकास करीब सात प्रतिशत के ही रहने की उम्मीद है। विकास में सुस्ती है। रोजगार, कृषि से जुड़े बुनियादी सवाल सवाल ही बने हुए हैं। सुस्त अर्थव्यवस्था में संसाधन कैसे जुटाए जाएंगे? मुल्क का करीब चालीस प्रतिशत हिस्सा और चालीस प्रतिशत आबादी सूखे का सामना कर रही है। इससे उपजी आर्थिक चुनौतियां क्या हैं? ऐसे ही तमाम सवालों पर हमारे साथ बात करने के लिए दो खास मेहमान मौजूद हैं, देश के जाने माने अर्थशास्त्री PROF.ARUN KUMAR और हरबीर सिंह जी, कृषि अर्थव्यवस्था के विशिष्ट जानकार। लेकिन चर्चा शुरू करें इससे पहले देख लेते हैं इस बारे में एक रिपोर्ट।
मौजूदा भारतीय अर्थव्यवस्था सुस्ती से गुजर रही है। हालात ये हैं कि एक तरफ कार बाइक बनाने वाली कंपनियां अपनी घटती बिक्री का रोना रो रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर टूथपेस्ट और साबुन बनाने वाली कंपनियों ने भी जाहिर किया है कि अर्थव्यवस्था में सुस्ती का माहौल है। कुल मिलाकर ऐसे में नई सरकार के सामने आर्थिक मोर्चे पर कई गंभीर चुनौतियां हैं। इन चुनौतियों में अर्थव्यवस्था की विकास दर को तेज करना, वित्तीय क्षेत्र को दुरुस्त करना, प्रत्यक्ष करों का लक्ष्य हासिल करना और श्रम सुधार जैसे कई महत्वपूर्ण मुद्दे शामिल हैं। हाल ही में क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल की ओर से जारी किए गए सुझावों में भी अवसंरचना विकास, परिसंपत्तियों का मौद्रीकरण और अर्थव्यवस्था में नियमित फंड के लिए राजकोषीय गुंजाइश सुनिश्चित करने की बात कही गई है। क्रिसिल ने नई सरकार को आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए सरकारी क्षेत्र के बैंकों की परिसंपत्तियों की गुणवत्ता संबंधी समस्या का समाधान और उनके संचालन प्रक्रिया में सुधार लाने जैसे भी सुझाव दिए हैं। इसके अलावा क्रिसिल ने एनबीएफसी क्षेत्र की कंपनियों को दबाव से बाहर निकालने, GST में सुधार करने और इंडियन बैंक्रप्सी कोड की कार्यप्रणाली को प्रभावी बनाने पर जोर दिया है। दरअसल नई सरकार के सामने अर्थव्यवस्था की धीमी हुई रफ्तार को पटरी पर लाना सबसे प्राथमिक चुनौती है।
सुस्त अर्थव्यवस्था अपने आप में कई तरह की मुश्किलें लेकर आती है। नए निवेश की बात तो दूर ही है, पुराने निवेश को ही बनाए और बचाए रखने में समस्याएं आ रही हैं। गैर बैंकिंग वित्तीय क्षेत्र भी विश्वास के संकट से जूझ रहा है, जिस पर नई सरकार द्वारा विशेष ध्यान दिए जाने की जरूरत है। कमजोर निवेश और कम उपभोग के चलते औद्योगिक प्रदर्शन सूचकांक आईआईपी भी अपने 21 महीने के न्यूनतम स्तर शून्य दशमलव एक प्रतिशत पर पहुंच गया है। अमेरिका और चीन के बीच जारी ट्रेड वॉर ने भी हालात को मुश्किल बना दिया है। वैश्विक अर्थव्यवस्था में अगर सुस्ती हो तो निर्यात को बढ़ाने की योजनाएं बहुत कारगर साबित नहीं हो पाती हैं। कच्चे तेल के भाव भी अनिश्चितता का शिकार हैं। कुल मिलाकर बाहरी और आंतरिक स्थितियां तमाम आर्थिक चुनौतियां पेश कर रही हैं। खेती को लेकर तरह-तरह के वादे किए गए हैं। उन वादों को पूरा करने के लिए वित्तीय संसाधनों की दरकार है। वित्तीय संसाधनों को जुटाना सुस्त अर्थव्यवस्था में आसान काम नहीं होता। कृषि से जुड़ी चुनौतियां कई आयाम वाली हैं। कुछ रकम के किसानों के खाते में तात्कालिक हस्तांतरण से उन्हें अस्तित्व के संकट से जूझने में तो मदद मिल सकती है, लेकिन कृषि के विकास की मजबूत मीनारें इस छह हजार रुपए साल की मदद वाली रकम से नहीं गढ़ी जा सकती। इसके लिए खेती की उपज के लिए उपयुक्त मूल्य उपलब्ध कराने वाले बाजार खड़े करने की मुश्किल चुनौती है। चुनाव में जोर शोर से उठे बेरोजगारी के मुद्दे पर भी सरकार को खासा ध्यान देना होगा। नई सरकार के सामने तात्कालिक और दीर्घकालिक दोनों ही तरह के रोजगार प्रदान करने की चुनौती है। इसके अलावा एनपीए समस्या भी नई सरकार की आर्थिक चुनौतियों में शुमार रहेगी।
डॉक्टर साहब, शेयर बाजार चुस्त है और अर्थव्यवस्था सुस्त है। आंकड़ा बताता है कि 2018-19 में सिर्फ सात परसेंट, इससे पहले सेवन पॉइंट टू परसेंट था सत्रह अठारह में, और दो हज़ार सोलह सत्रह में तो आठ पॉइंट दो परसेंट था। लगातार हम एक गिरावट देख रहे हैं। आपके हिसाब से इस मंदी की वजह क्या है?
देखिए, सबसे पहले तो आंकड़ों को समझना पड़ेगा। आ, हमारी अर्थव्यवस्था में दो मेन कंपोनेंट हैं, एक तो असंगठित क्षेत्र और एक संगठित क्षेत्र है। जो आंकड़े आते हैं जीडीपी को कैलकुलेट करने के, वो सिर्फ संगठित क्षेत्र से आते हैं। असंगठित क्षेत्र को मान लिया जाता है कि रफली उसी रफ्तार से बढ़ रहा है जैसे कि संगठित क्षेत्र, लेकिन नोटबंदी के बाद वो बात सही नहीं है। असंगठित क्षेत्र गिरा और उसके पीछे आप देखिए तो जो रोज़गार की स्थिति है, जहाँ पे सीएमआई का डेटा दिखाता है कि 440 मिलियन जो लोग होते थे उसमें चौवालीस करोड़, वो करीब 40 मिलियन गिर गया, यानी 4 करोड़, यानी 10 परसेंट। तो ये दिखाता है कि जो असंगठित क्षेत्र है वो गिर रहा है, है ना, और संगठित क्षेत्र बढ़ रहा है। तो सात परसेंट आठ परसेंट की जो रफ्तार है वो संगठित क्षेत्र की है, वो असंगठित क्षेत्र की नहीं है। तो मेरा मानना है अगर हम असंगठित क्षेत्र के आंकड़े जो रोज़गार के हिसाब से देखें, मनरेगा के हिसाब से देखें, और जो बाकी ऑल इंडिया मैन्युफैक्चरर्स ऑर्गेनाइजेशन का डेटा है, जो सीएमआई का डेटा है, उसके हिसाब से देखें तो 10 परसेंट गिरा है।
तो अगर 45 परसेंट दस परसेंट गिरा है, हाँ, और 55 प्रतिशत बढ़ा है सात परसेंट या आठ परसेंट से, तो इस समय रेट ऑफ ग्रोथ हमारा एक प्रतिशत है। तो मेरा मानना है कि मंदी तो दो साल ढाई साल से चल रही है, मंदी कोई नई नहीं है। और इसीलिए कृषि में परेशानी है, क्योंकि जब इतना बड़ा तबका उसकी आमदनी कम होगी तो कृषि की जो जो डिमांड है वो कम हो जाएगी। तो आपको देखा कि फूड प्राइसेस में डिफ्लेशन था और इसीलिए जो आमदनी थी किसान की वो कम हुई और किसानी में परेशानी आई। तो मेरा ये कहना है कि जो ये मंदी है वो असंगठित क्षेत्र की वजह से शुरू होकर अब वो संगठित क्षेत्र में भी दिख रही है और इसीलिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन कम है, एफएमसीजी में डिक्लाइन है और ऑटोमोबाइल सेक्टर में डिक्लाइन है, तो वो बढ़ गया है। तो इसको अगर हमें डील करना है तो असंगठित क्षेत्र से हमें डील करना।
तो सबकी बात के दो आशा निकलते हैं। नंबर एक कि जो सात प्रतिशत का आंकड़ा भी विकास का दिखाई दे रहा है, जिसको हम कम मान रहे हैं, दरअसल वो वो भी नहीं है, आपके हिसाब से एक परसेंट है।
वो भी नहीं है।
और आप बड़ी बात दूसरी कहते हैं, Economy का जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसमें स्थिति जितनी दिखती है उससे कहीं ज़्यादा ख़राब है, तो चुनौतियाँ वहाँ ज़्यादा हैं। हरबीर जी आपके पास आऊँगा, मानसून आने में देरी हो गई है और जो हमारे पास आंकड़े हैं उस वक्त चुनावी शोर शराबे हम उसको डिस्कस नहीं कर पाए। मुल्क की करीब चालीस प्रतिशत आबादी और करीब चार प्रतिशत हिस्सा सूखे से बिल्कुल संकटग्रस्त स्थिति में है। इस सिचुएशन का क्या आपको असर आने वाली Economy में दिखाई पड़ता है?
<clears throat> देखिए, एक तो जैसे अरुण जी ने जिक्र किया अभी कि जो Agriculture सेक्टर है वो ऑलरेडी डिस्ट्रेस्ड है, और आपके भी आंकड़े आपने कहा कि पहले जो एफएमसीजी और ऑटो सेक्टर दिखा रहा था वो अब आपका एफएमसीजी में आ गया, सॉरी जो कंज्यूमर ड्यूरेबल और ऑटो में था वो अब एफएमसीजी में आ गया, आपका डे रोज़मर्रा की चीज़ें, तेल, साबुन और टूथपेस्ट टाइप का जो है वहाँ पर आ गया है। तो इसका मतलब ये है कि जो एक माना जाता था कि जो रूरल इंडिया है वो ग्रोथ का इंजन हो सकता है, बशर्ते कि वहाँ पर एक तो संसाधनों का ट्रांसफ़र हो या वहाँ पर संसाधन <clears throat> उत्पन्न हो रहे हो, ये दोनों चीज़ें गड़बड़ हो गई हैं। एक तो आप देखें कि भले ही कुछ भी दावा किया जाए, जो रूरल इंडिया में ट्रांसफ़र है रिसोर्सेज का वो घट गया है। दूसरे क्या है कि वहाँ पर उत्पादकता तो है, उत्पादन तो हो रहा है, लेकिन उसका वैल्यू क्रिएट नहीं हो पा रहा है क्योंकि दाम नहीं मिल रहा है किसानों को। दाम नहीं मिल रहा है तो रूरल इंडिया का डिस्पोजेबल इनकम कम हो गया, उसमें वो अपने मजदूर को ठीक से पैसा नहीं दे सकता, वो अपने परिवार की ज़रूरतें पूरा नहीं कर सकता, वो कुछ फिजिकल जो इन्वेस्टमेंट होता है इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने में, Agriculture का हो या अपनी लाइफ से जुड़ा हो, उसमें वो नहीं कर पा रहा है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, अब ऊपर से जो मानसून की एक चिंता खड़ी हुई है वो वो इसको और ज़्यादा डेटरीएट करेगी, क्योंकि अभी भी हम लोग कितना भी बात करें, कितनी भी प्रधानमंत्री सिंचाई योजना और क्या-क्या लेके आए, वो सब दावे सिर्फ कागजों में है, ज़मीन पर उस तरह से नहीं उतर पाए हैं। और हम लोग किसानों को एक इस तरह के माहौल में उसको सिक्योर नहीं कर पाए हैं कि मानसून नहीं आएगा कोई दिक्कत नहीं, आपके पास सिंचाई के साधन है, आप उससे उस वक्त काम चला लेंगे। वो नहीं हो पाया है। अभी तो रूरल इंडिया में पानी की किल्लत जो आप महाराष्ट्र वगैरह में देखिए, पीने के पानी की, तो इस एक अजीब संकट में देश फंसा हुआ है। और जो हमने कहा कि हमने इतना पैसा ट्रांसफ़र किया है, अब इवन अगर आप प्रधानमंत्री सिंचाई योजना की बात करेंगे, उसको जो सबसे बड़ा हिस्सा है अस्सी नब्बे फीसदी, वो तो नाबार्ड के लोन से आना है और राज्य सरकारें कर्जा लेंगी। तो राज्य सरकारों का जो Fiscal Deficit और जो सिचुएशन है आज की डेट में, तो हमारा जो फिस्कल सिचुएशन है डेफिसिट के मामले में दुनिया में हम सबसे ख़राब स्थिति में खड़े हैं। तो आपके पास रिसोर्सेज ही नहीं है। रिसोर्सेज इसलिए नहीं है क्योंकि आपका सरकारों का भी जो रेवेन्यू है वो तो घट गया GST के चलते। और GST हो या ना हो, जब आपकी Economy में ग्रोथ नहीं है, लोग सामान नहीं खरीद रहे हैं, लोग खर्चा नहीं कर रहे हैं, तो आपको टैक्स रेवेन्यू आएगा कहाँ से? और आमदनी भी घट रही है। आप एक नोटिस कीजिए कि डिमोनेटाइजेशन जब हुआ उसके बाद जो इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने में एक ज़बरदस्त स्पाइक आया था, उसके बाद करोड़ों की संख्या घट गई और उसमें कहा गया सरकार की तरफ से कि उन लोगों की आमदनी घट गई। तो ये जो चीज़ें हो रही हैं ये इतने बड़े संकेत हैं। और अभी तो आपका जो चौथी तिमाही का आंकड़ा आने वाला है वो तो साढ़े छः फीसदी से भी कम आने वाला है जीडीपी का। जैसे अरुण जी कह रहे हैं कि अगर हम उनकी बात पे जाएंगे, असंगठित और संगठित का जो सही में जो गणित है उसमें देखेंगे तो हम लोग लगभग ग्रोथ ही नहीं है।
कहने का अर्थ है आप
लेकिन इवन जो सरकारी आंकड़ा है वो भी आपको दिखाएगा कि काफ़ी समय के बाद जो ये वित्त वर्ष खत्म हुआ है वो सात फीसदी से नीचे की ग्रोथ रेट पे जा रहा है।
मतलब वो कहीं 6.5% के आसपास जाके बनेगा और ये मानसून उन चुनौतियों को और बढ़ाता है। सर, एक आंकड़ा हमारे पास और है, 2018-19 में GST संग्रह करीब ग्यारह लाख सत्तर हज़ार करोड़ रुपए का हुआ है, जो लक्ष्य से करीब 75,000 करोड़ रुपए कम था। यानी कि जब स्लो डाउन की चर्चा शुरू नहीं भी हुई थी तब से तब का डेटा है कि 75,000 करोड़ रुपए कम है। तो अभी तो मेरे ख्याल में जब चिंताएं शुरू हो गई हैं तो ये GST संग्रह बढ़ाने की चुनौतियों को कैसे निपटा जाए, कैसे इसको इंप्रूव कर सकते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कि GST में पिछले 22 महीने से जब से लगा है 700-800 बदलाव हो चुके हैं, है ना। ऑर्डर्स आ चुके हैं, चेंजेस आ चुके हैं, जो उसके एसेंशियल कंपोनेंट थे ई वे बिल वो देर से लगा, जो G S T R two जो बिल जो फाइल करना होता है बिजनेसेस को, उसको <coughs> उन्होंने रोक दिया, अभी तक वो लागू नहीं हुआ, कॉम्पोजिशन स्कीम को किया, तो इससे कंफ्यूजन बहुत है। तो यानी कि असंगठित क्षेत्र पे तो उसका बुरा असर पड़ा ही, संगठित क्षेत्र पे भी उसका बुरा असर पड़ा, वो लोग भी इसको डील नहीं कर पा रहे थे, है ना। तो और डिमांड जब कम हो गई तो उससे जब आउटपुट कम हुआ तो उससे फिर GST कलेक्शन पे असर पड़ा। फिर पॉलिटिकली देखा गया, जैसे गुजरात इलेक्शन के पहले GST रेट्स में बदलाव लाया गया और उसमें जब पंजाब और जो बाकी जो ऑपोजिशन के स्टेट्स थे उन्होंने उस पर ऑब्जेक्शन भी रेज किया, तो यानी एक पॉलिटिक्स में चला गया। ये सोचा गया था कि GST से पॉलिटिक्स हट जाएगा, लेकिन अब बहुत बड़ी पॉलिटिक्स में ये आ चुका है।
लेकिन इससे भी एक बड़ी और जो समस्या देश के सामने है कि सरकार ने डेटा ही डिनाई करना शुरू कर दिया अपना। जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा है, है ना, तो एनएसएसओ का डेटा रिलीज नहीं हुआ। अब अगर आप कहते हैं कि आपके पास डेटा ही नहीं है, क्योंकि उन्होंने सीएमआई के डेटा को मना कर दिया कि हम उसको मानेंगे नहीं, तो अगर आपके पास एम्प्लॉयमेंट का डेटा नहीं है तो जीडीपी का डेटा कैसे होगा? क्योंकि एम्प्लॉयमेंट का डेटा चाहिए जीडीपी कैलकुलेट करने के लिए। तो अगर हम कहते हैं कि जीडीपी का एम्प्लॉयमेंट का डेटा नहीं है तो मतलब जीडीपी का भी डेटा नहीं है, तो फिर सात परसेंट हम कैसे कह रहे हैं? किस आधार पे कह रहे हैं कि अगर वो सात परसेंट है, वो तो सिर्फ छोटा एक ऑर्गेनाइज सेक्टर, बल्कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में भी कॉर्पोरेट सेक्टर, उसी के डेटा पे सात परसेंट कहा जा रहा है, है ना। फिर जो आंकड़े जो थे फार्मर्स सुसाइड के, वो दो हज़ार सोलह के बाद रिलीज नहीं किए गए। फिर सरकार ने कहा कि मुद्रा लोन में बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है, वो फरवरी में रिलीज होना था, वो भी नहीं रिलीज हुआ। तो यानी कि इस समय अगर आपके पास डेटा ही नहीं है तो आप पॉलिसी कैसे बनाएंगे, है ना।
तो आप कहने का आशय ये कि ये हम निदान तो तब करें, इलाज तो तब बताएं जब डायग्नोसिस एक्सरे हमारे पास हो।
हाँ। हाँ हाँ, सरकार को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि कुछ तो डेटा है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या स्थिति है, तब तो हम उसका जो सोल्यूशन देंगे, GST का सोल्यूशन देंगे, अर्थव्यवस्था की जब मंदी का सोल्यूशन देंगे, है ना। अच्छा, अगर आप कहते हैं कि हमारा जीडीपी का डेटा गलत है, एम्प्लॉयमेंट का डेटा गलत है, तो बजट के आंकड़े गलत हैं, क्योंकि बजट के आंकड़े तो जीडीपी पे कैलकुलेट किए जाते हैं। आरबीआई के आंकड़े गलत हो जाएंगे क्योंकि आरबीआई जी भी जो रेट ऑफ ग्रोथ देखता है और इन्फ्लेशन देखता है। अगर आपके पास आंकड़े ही नहीं है तो इन्फ्लेशन के आंकड़े गलत हो गए, वो तो आरबीआई की पॉलिसी गलत।
तो मूलतः आप ये कहना चाह रहे हैं सर कि जो निदान है वो तब आएगा जब आंकड़ों को लेकर आश्वस्ति हो पाए, और अभी आंकड़ों को लेकर आश्वस्ति नहीं कि सिचुएशन प्रॉब्लम का लेवल क्या है।
तो यानी कि हाँ। हाँ। बिल्कुल। और जो इन्फ्ले आपने कहा ना जैसे कि रेवेन्यू का, का प्रॉब्लम है, तो रेवेन्यू तो तब आएगा जब जीडीपी पता है, है ना, क्योंकि जो इलास्टिसिटी जो हम कैलकुलेट करते हैं वो जीडीपी से कैलकुलेट किया जाता है।
जी जी।
अगर जीडीपी नहीं है तो इलास्टिसिटी कैसे हुआ, फिर वो जो रेवेन्यू कैसे हुआ, फिर GST का रेवेन्यू कितना हुआ और जो डायरेक्ट टैक्स का रेवेन्यू कितना हुआ, सारा ही कुछ गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए मेरा ये मानना है कि सरकार को बहुत साफ साफ कहना चाहिए हमारे आंकड़े ये हैं, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और जो इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए।
ट्रांसपेरेंसी हो तब हम प्रॉब्लम जज कर पाए।
अगर हम नहीं मानते हैं कोई आंकड़े को, एम्प्लॉयमेंट के आंकड़े को, तो हम कहें कि आगे से हम बदल देंगे, पर अब आंकड़े आ गए तो उस समय हम कहना शुरू करें कि नहीं नहीं ये आंकड़े सही नहीं है, वो गलत है, है ना। उसको एक, एक सुनियोजित ढंग से हमें अपनी मेथडोलॉजी बदलनी चाहिए, उसके लिए कमेटी सेटअप करना चाहिए और जो आंकड़े आए उससे चलना चाहिए।
एक आंकड़ा मेरे पास है हरबीर जी कि सरकार ने ये कहा, भाजपा के घोषणा पत्र में था, अब तो सरकार उनकी बनी बनने वाली है कि हर किसान को, पहले तो छोटे किसानों के लिए था, हर किसान को हम छः हज़ार रुपया साल का देंगे। रफली हम मान के चलें कि पंद्रह करोड़ किसान इस देश में हैं, रफली मैक्सिमम इतने हैं, तो नब्बे हज़ार करोड़ के आसपास का फिगर बनता है जो स्कीम में से आएगा। डॉक्टर साहब ने बताया रेवेन्यू की समस्या ऑलरेडी है, उसमें से नब्बे हज़ार करोड़ निकाल लिए जाएँ तो क्या इस नब्बे हज़ार करोड़ से Agriculture की फंडामेंटल प्रॉब्लम के सॉल्यूशन दिखाई पड़ते हैं आपको?
नहीं नहीं, देखिए Agriculture का जो लॉस है <clears throat> वो इस नब्बे हज़ार करोड़ से कई गुना है, दसियों गुना है जो है, क्योंकि जितना आप बजट बनाते हैं सेंट्रल बजट, उससे करीब करीब अगर हम सही मायने में देखेंगे उसका 50% तो किसानों का लॉस है, तो उसको आप कर ही नहीं सकते।
जी हाँ,
मतलब ये उसका भरपाई नहीं हो, भरपाई नहीं होती।
ये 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 भरपाई का तरीका है ही नहीं, ये तो एक लॉलीपॉप है बेसिकली, एक तरीके से लोगों को आ, कुछ बहकाने का एक तरीका है। दूसरे वो जो नब्बे हज़ार करोड़ है, जो पंद्रह करोड़ के करीब जोत है, वो पहले तो था कि स्मॉल मार्जिनल फार्मर दो हेक्टेयर से दो हेक्टेयर या पाँच एकड़ से नीचे के किसानों को मिलेगा, लेकिन क्योंकि बाद में फिर ये हुआ कि वो क्रिटिसिज्म शुरू हुआ, कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पाँच एकड़ का फार्मर भी बहुत दरिद्र होता है, राजस्थान और कुछ ऐसे हिस्से हैं।
पाँच एकड़ तक बारह करोड़
तो अब उसमें क्या हुआ कि इन्होंने घोषणा पत्र में कहा कि इसकी कोई सीमा नहीं रहेगी, ठीक है।
सीमा नहीं होगी, हाँ।
<clears throat> पहले तो ये जो नियम कायदे होते हैं पैरामीटर्स के, उनके अगेंस्ट है, फिर तो किसी चीज़ में कोई सीमा नहीं होगी, फिर तो आप यूनिवर्सल हर चीज़ कीजिए, ठीक है। फिर उसमें लेकिन उसमें जो पैरामीटर्स हैं उसमें उसमें चार पाँच करोड़ किसान निकल जाते हैं, क्योंकि जो जिसका कोई दूसरी इनकम है, जिसने कभी रिटर्न फाइल किया है, जो कहीं गवर्नमेंट जॉब में है, जिसका कोई प्राइवेट बिजनेस है, वो सारा उसमें से निकल जाता है, तो वो वहाँ पे आता है जो है।
ओके, निकल जाए
एक तो ये पहलू है, तो वो साठ हज़ार करोड़ से ऊपर नहीं जाता किसी भी कीमत पे, वो भी जब सबको मिल जाए।
टोटल मिल जाए।
और उस तरीके का आपके पास अभी उस तरीके के तथ्यात्मक आंकड़े नहीं है, जानकारियाँ नहीं है, तो अभी इसका क्या फ्यूचर होगा इसको किसी को नहीं कह सकते, बिल्कुल नहीं।
तो आपके हिसाब से ये कोई बहुत सार्थक और कृषि की समस्या पे चोट करने वाली व्यवस्था ना होकर एक आकर्षक तौर पे, लॉलीपॉप के तौर पे, जिससे ऊपर से समस्या हल होती दिखती है पर सॉल्यूशन नहीं मिलता।
मैं एक एक इसके लिए आपको एग्जांपल देता हूँ कि सरकार ने मान लिया गेहूं का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो साढ़े अट्ठारह सौ अठारह सौ पचहत्तर रुपया पर क्विंटल तय किया है। एक एकड़ में जो है, एकड़ तो काफ़ी ज़्यादा होता है, करीब एक एकड़ में अगर अच्छा किसान है तो उसको करीब पंद्रह क्विंटल गेहूं पैदा होता है। उसको अगर पंद्रह सौ रुपये मिलते हैं गेहूं बेचने के, तो उसको जो नुकसान है एक एकड़ के किसान को हो गया करीब आठ हज़ार रुपये का नुकसान। और ये वास्तविकता है, ज़मीनी सच्चाई है कि सत्तर अस्सी फीसदी किसानों को उतने ही कम में एमएसपी से नीचे अपनी फसलें बेचनी पड़ती हैं। अगर दलहन तिलहन में जाएंगे तो वहाँ एमएसपी से दो दो हज़ार रुपया क्विंटल नीचे बेचनी पड़ती है, वो लॉस बहुत बड़ा है। तो ये कोई रेमेडी है ही नहीं, ये तो एक तात्कालिक जो है एक जो डिस्ट्रेस या नाराज़गी थी, ये दर्द निवारक भी नहीं है, ये नाराजगी भी को दर्द तो दवा तो तब होगी जब तक मरीज तक पहुंचेगी दर्द के वक्त।
दर्द निवारक दवा है ये।
तो सवाल है कि ये तो उस वक्त जो है वो माहौल का मसला था, अगर इसको उस तरह से देखा जाए कि जो माहौल में नाराज़गी ज़्यादा थी उसमें कहने के लिए आपके पास कुछ होना चाहिए कि देखिए हम आपकी मदद कर रहे हैं, आपकी चिंता हमें है, ये सिर्फ उतना भर मैं इसको मानता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं मानता।
की बात को आगे बढ़ाते हुए कि एक तो किसान की मूल समस्या ये है कि उसकी जो कॉस्ट है उस पर एक प्रॉफिट लग के उसे कीमत मिले, यही रास्ता है, यही अंततः रास्ता हो सकता है। और एक ये कि भाई आपके लॉसेस चाहे जो हों, दो हज़ार ले लो, चार हज़ार ले लो, पाँच हज़ार ले लो, और चूंकि इसके पॉलिटिकल लाभांश मिल गए हैं तो एक चुनौती ये भी लगती है कि बजाय उस प्रॉब्लम के डीप में जाके कि प्रॉपर व्यवस्था की जाए, किसान को उपज का मूल्य मिल जाए, एक इस तरह की हम व्यवस्था कर लें कि छः नहीं आठ ले लो, दस करोड़ नहीं बारह करोड़ ले लो, तो क्या ये बहुत बड़ी समस्या नहीं कि मतलब ये एक ऊपर से सॉल्यूशन दिखाई पड़ रहा है और वो सॉल्यूशन नहीं है।
देखिए, आपकी बात सही है, क्योंकि जो हमें कृषि की समस्या को समझने के लिए ये समझना पड़ेगा कि कृषि में कई दाम होते हैं। एक तो जो आप और हम शहर में देते हैं जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, एक होता है होलसेल प्राइस, और एक होता है जो किसान को मिल रहा है जो फार्म गेट प्राइस कहलाता है। तो फार्म गेट प्राइस में और कंज्यूमर प्राइस में बहुत अंतर है। तो होता क्या है कि हम तो दे रहे हैं कि बारह रुपये पंद्रह रुपये और वहाँ किसान को मिल रहा है दो रुपये, है ना, तो उसको मूल्य पूरा जो है ना वो कॉस्ट नहीं कवर हो पाता है, इसकी वजह से बीच में होता है।
बीच वाले कमा रहे हैं,
तो सबसे बड़ी समस्या जो आज आ रही है कि कंज्यूमर भी परेशान है कि ये दाम ज़्यादा है, इन्फ्लेशन है, और जो किसान है वो भी परेशान है कि हमें दाम कम मिल रहा है क्योंकि बीच की मार्जिन है, है ना। तो जब तक हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे प्रॉब्लम को, तब तक सोल्यूशन नहीं आएगा। दूसरी बात यह कि जो नॉन Agriculture है, जैसे इंडस्ट्री है, वहाँ पे प्राइसिंग होता है मार्कअप प्राइसिंग, यानी कि हमारा जितना कॉस्ट है उस पर हमने इतना मार्कअप कर दिया। किसान भी कह रहा है यही होना चाहिए कि जो हमारा कॉस्ट है उस पर मार्कअप होना चाहिए। जो स्वामीनाथन कमेटी ने कहा कि फुल कॉस्ट पे मार्कअप होना चाहिए, ये नहीं कि आप जो कम कॉस्ट पे मार्कअप दे दें तो उससे हमारा फिर वो गड़बड़ होगा। तो समस्या ये है कि जो सरकार है वो निर्धारित करती है कॉस्ट प्लस प्राइस Agriculture, वो भी सारे क्रॉप्स के लिए नहीं है, वो कुछ ही क्रॉप्स के लिए है और फिर उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाती है। तो ये जो समस्या जो कृषि की है वो बहुत ही गहरी है और उसके लिए हमें सोल्यूशन लेने के लिए कृषि में डायरेक्टली शायद हमारा सोल्यूशन ना निकल पाए, पर जो जो गांव में रहता है उसके लिए और जो सर्विसेज हैं जैसे शिक्षा है, स्वास्थ्य है, इरिगेशन है, इन सब पे अगर ध्यान दिया जाए तो इनडायरेक्ट सब्सिडी वहाँ पे जब पहुँचेगी उससे उनको फ़ायदा होगा और उससे डेवलपमेंट होगा। क्योंकि अगर आप शिक्षा में इन्वेस्ट करेंगे, स्वास्थ्य में इन्वेस्ट करेंगे तो लेबर इंटेंसिव है, वहाँ पे लोगों को रोजगार मिलेगा। अभी तो रोजगार नहीं मिल रहा है गाँव में, तो वो शहर में पलायन करके आ रहे हैं और शहरीकरण बहुत महंगा होता है। तो अगर शहर में आपने करोड़ों खर्च कर दिया, दिल्ली जैसे शहर में अगर दस पंद्रह साल में आपने पाँच लाख करोड़ खर्च कर दिया तो पाँच लाख करोड़ पाँच लाख गाँव में होता तो एक एक करोड़ मिल जाता है ना। तो शहरीकरण बहुत महंगा है, तो, तो इसलिए बहुत ही कोई सिंपल सोल्यूशन नहीं है।
इसके बहुत आयाम है, एक सिंपल सॉल्यूशन इसका नहीं
पर लेकिन हमारा इन्वेस्टमेंट जो है, जो इस समय स्टैग्नेंट है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट स्टैग्नेंट है, उसको बढ़ाना जरूरी है। कृषि में इन्वेस्टमेंट बढ़ाना जरूरी है, शिक्षा में, स्वास्थ्य में, जो रूरल जो इंफ्रास्ट्रक्चर में, टेलीकॉम वगैरह में, वहाँ पे करेंगे तो दोबारा जो रिवाइवल होगा।
है। हरबीर जी, वर्तमान सरकार का कार्यकाल 2024 तक रहने वाला है और हमने देखा कि एक बहुत बड़ा वादा जिसका लगातार जिक्र हुआ है, 2022 तक किसानों की आमदनी दोगुनी कर दी जाएगी। ये दोगुनी होने की कुछ फंडामेंटल तरकीबें, रास्ते अगर आप हमको बता पाएँ कि दोगुनी कैसे हो सकती है।
देखिए, किसान की आमदनी दोगुनी करने का बड़ा सिंपल रास्ता है। <clears throat> आप उसकी लागत कम कर दीजिए और आप उसको दाम ठीक से दे दीजिए, और तीसरा कोई रास्ता नहीं है। लागत कम करने के लिए आपको उसको सीड, फर्टिलाइजर, इरिगेशन, उसमें सब्सिडी देनी पड़ेगी, जिससे कि ये चीज़ों का खर्चा उसका ना बढ़े, इंक्लूडिंग लेबर। उसका आप क्या रास्ता निकालेंगे? आपके पास ऑप्शन है मनरेगा का, आप उसको डिप्लॉय कर सकते हैं उसमें। तो ये करना पड़ेगा, रेडिकल स्टेप है। आप ये नहीं कि प्राइवेट आदमी के खेत पे आप सरकारी पैसे लेने वाला आदमी काम नहीं करेगा, ये आपको सोच बदलनी पड़ेगी, ठीक है। दूसरा है दाम का। दाम का उपाय यही है कि एक तो जो अभी तक भी इसके ऊपर जद्दोजहद है कि भाई जो सरकार दाम तय करती है वो क्या जायज़ है, वो लागत के ऊपर उसमें मुनाफा है या नहीं है, अभी तक तो नहीं है। क्योंकि एक तो लागत तय करने का जो तरीका है सरकार का, जो राज्यों से ये लोग मंगवाते हैं आंकड़े, उसके बाद फिर इसके ऊपर सीएसीपी काम करता है और उसमें कुछ राइडर्स हैं, और राइडर्स ऐसे हैं उनको यूनिवर्सली अप्लाई किया जाता है कि कहीं अगर ज़मीन का जो किराया किसी राज्य में एक एकड़ का पाँच हज़ार रुपया है और लेकिन वही दूसरे राज्य में बारह हज़ार हो सकता है, तो वो जो बारह हज़ार के किराए वाले की लागत ज़्यादा हो गई, लेकिन यहाँ क्या होता है उसको बराबर कर दिया जाता है, और ये कई सारी लागतों में होता है। तो एक तो ये पहलू है, तो उसको हमें पूरी ईमानदारी से ट्रांसपेरेंटली उस पर काम करना चाहिए। उसके बाद आप कहो कि हम पचास परसेंट नहीं, हम दस परसेंट दे रहे हैं, हम दो परसेंट दे रहे हैं, आप पाँच परसेंट दे रहे हैं। मेरा मानना है कि अगर पाँच परसेंट भी दे देंगे पूरी लागत पे तो शायद, क्योंकि उसमें कुछ नोशनल कॉस्ट होती है जो किसान की जेब से नहीं जाती, तो वो शायद उसका जीवन बदल सकता है। फिर आपने जो दुगनी करने का जो मसला है उसका आपने कट ऑफ क्या लिया है, उसको लेकर के आंकड़ों में बहुत जद्दोजहद। जैसे कि अगर आप कुछ राज्यों में तो तीन हज़ार रुपये महीना ही है, कुछ राज्यों में छः हज़ार रुपया है, तो आपके लिए बहुत आसान है इसको वो कर देना, डबल कर देना। लेकिन अभी तो आप उसको भी डबल नहीं कर पा रहे हैं, है ना। तो ये बहुत सारे पहलू हैं, लेकिन अल्टीमेटली इसका उपाय यही है कि किसान को सही दाम मिले। और अगर आप Agriculture को जब तक एक इंडस्ट्री की तरह से ट्रीट नहीं करोगे कि यहाँ ज़रूरत पड़ती है, स्किल चाहिए, खर्चा चाहिए और आमदनी चाहिए और बैलेंस शीट बनती है, तब तक आप इसमें कुछ भी नहीं कर सकते। और जहाँ तक मेरा मानना है कि इंटेंशन होना चाहिए। अभी मैं कुछ नहीं बोलता हूँ इस मसले में, क्योंकि एक जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई थी, अशोक दलवई कमेटी, इसको दलवई कमेटी इसको डबल करने के मसले पे। तो दलवई जी ने हज़ारों पन्नों की रिपोर्ट तो बना दी, लेकिन वो रिपोर्ट किस कोने में धूल फाक रही है इस पर कोई चर्चा ही नहीं हुई है। बड़े बड़े सम्मेलन हुए, उसमें प्रधानमंत्री ने भी शिरकत की, जिसमें हज़ारों हज़ारों लोग, और मज़ेदार बात है कि पहली बार ऐसा हुआ Agriculture में कि जो डिफरेंट जो Agriculture से जुड़े फील्ड हैं उनके लोगों के तीन तीन दिन देश भर और दुनिया भर से लोगों को बुला करके चर्चाएं हुई, जो है सरकार ने कराई। तो लेकिन उन सब चर्चाओं का जब तक परिणति इसलिए नहीं, क्योंकि ये तो आपको ब्लैक एंड वाइट में दिखाना पड़ेगा कि ये स्थिति है और हमें यहाँ जाना है और उसका हमने ये रास्ता अख्तियार किया है।
कोई तार्किक परिणति अभी पहुंचते हुए दिखाई दिखाई
दो तीन पहलू तो जो मैंने गिनाए वो हैं, लेकिन उसमें सबसे बड़ी बात है कि ईमानदार प्रयास की ज़रूरत है और ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत, तब कुछ संभव होगा।
तो एक इसमें बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि रोजगार की हम बात कर रहे थे और सरकार ने स्वरोजगार की बात तो काफ़ी की कि सत्रह करोड़ मुद्रा लोन ले दिए गए और अभी घोषणा पत्र में है कि तीस करोड़ तक लेके जाएंगे इसको। लेकिन एक सवाल ये है इसमें बहुत महत्वपूर्ण कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं उन्हें रोजगार Service Sector में नहीं मिल के Manufacturing में मिलता है, उसकी हालत बहुत अच्छी नहीं है। आंकड़ा जो बताता है कि जीडीपी में करीब सत्रह परसेंट आता है Manufacturing सेक्टर से और कई सालों से यही है, उसमें कोई चेंज नहीं है। तो जो Manufacturing सेक्टर कुछ बनाना, कार बनाना, मोबाइल बनाना, जहां हमारे कम पढ़े लिखे लोग भी रोजगार पा पाएँ, तो Manufacturing का कंट्रीब्यूशन जीडीपी में कैसे बढ़े?
देखिए, हुआ क्या है कि जो Manufacturing सेक्टर हैं वो भी सर्विसेज प्रोवाइड करते थे, जैसे एडवर्टाइजिंग वगैरह खुद ही करते थे, उसको अलग कर दिया गया है ना। तो इसलिए सर्विसेज सेक्टर का जो शेयर है वो अब 50% से ऊपर है और Manufacturing सेक्टर है वो अपना 20% के आसपास रहता है, बाकी और सेक्टर्स वगैरह हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप अगर जब Manufacturing में बढ़ाएंगे तो तुरंत रोज़गार उपलब्ध हो जाएगा, क्योंकि इसमें ऑटोमेशन बहुत हो रहा है और ऑटोमेशन की वजह से वहाँ पे रोज़गार पैदा नहीं हो रहा है नया। तो जो इलास्टिसिटी हम जिसको कहते हैं कि मतलब जो जीडीपी बढ़ता है, जो कंट्रीब्यूशन आउटपुट का है, कितना उसमें रोज़गार बनता है, तो यानी कि Manufacturing में तो हो नहीं रहा है, आपके कृषि में भी नहीं हो रहा, क्योंकि कृषि में भी ज़्यादा ट्रैक्टर, ज़्यादा हार्वेस्टर कंबाइन, ज़्यादा ये सब हो रहा है, तो कृषि में भी रोज़गार नहीं पैदा हो रहा। तो बहुत सारा जो लेबर वहाँ पे जो है, जो जिसको बाहर जाने का मौका नहीं मिल रहा है, वो एक तरह से अंडर एम्प्लॉयड है इस समय, क्योंकि उसका पास काम करने को नहीं है, लेकिन वो क्योंकि कुछ करना है तो वो करेगा, है ना। वही स्थिति है हमारे सर्विसेज सेक्टर में। तो ये जो रोज़गार की समस्या है वो सिर्फ Manufacturing पर कंसंट्रेट करने से समस्या हल नहीं होगी, क्योंकि जब तक आप उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी पे नहीं ध्यान देंगे कि किस तरह की टेक्नोलॉजी किस सेक्टर में इस्तेमाल हो रही है, जो आपका पब्लिक फाइनेंस है वो किस तरह का है, वो किस सेक्टर को प्रमोट कर रहा है। तो जैसे मैंने पहले कहा कि अगर आपको रोज़गार बढ़ाना है तो आपका Manufacturing से नहीं बढ़ने वाला, वो आपका बढ़ेगा एजुकेशन में इन्वेस्टमेंट करने से, क्योंकि वहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट बहुत होता है और ख़ासकर जो शिक्षित है, जो कि इस समय बेरोज़गारी की समस्या फेस कर रहा है, जहाँ पे कि पियोन की नौकरी के लिए पीएचडी अप्लाई करता है, MTech, BTech, MCom, BCom apply करता है, है ना, जो रेलवे की निम्न स्तर की नौकरियाँ हैं वहाँ पे जो इंजीनियर्स अप्लाई करते हैं। तो ये जो समस्या है कि रोज़गार कैसे पैदा हो, वो सिर्फ Manufacturing से सॉल्व होने वाली नहीं है। उसके लिए जो हमारे बाकी जो सेक्टर्स हैं, जो एम्प्लॉयमेंट जनरेटिंग सेक्टर्स हैं, वहाँ पे हमें ध्यान देना पड़ेगा।
टेक्सटाइल इसमें से एक
टेक्सटाइल में भी इतना ऑटोमेशन हो रहा है कि मुझे लगता है वहाँ पे भी नहीं होगा, कंस्ट्रक्शन में भी नहीं होगा। पहले आप एक सड़क के प्रोजेक्ट को देखते थे तो वहाँ पे 100-200 लोग काम करते थे, अब बड़े बड़े बुलडोज़र और ये ट्रैक्टर वगैरह होते हैं, वहाँ पे 10 लोग काम करते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ऑर्गेनाइज सेक्टर के कंस्ट्रक्शन में भी वो होने वाला है। वो आपके असंगठित क्षेत्र में जो सेक्टर्स हैं वहाँ पे होगा, जो आपके एम्प्लॉयमेंट इंटेंसिव सेक्टर्स हैं, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, जैसे रूरल इरिगेशन है, इन सब पे जाके होगा। तो इसलिए जो सरकार की नीतियाँ हैं वो सारी नीतियाँ संगठित क्षेत्र के लिए हैं, असंगठित क्षेत्र के लिए नहीं हैं। और सर्विसेज में जो हमारे एसेंशियल हैं, जैसे कि लाखों नौकरियाँ खाली पड़ी हुई हैं इस समय सरकार में, और एजुकेशन सेक्टर में चालीस परसेंट नौकरियाँ हैं, वहाँ पर अगर बढ़ाया जाए ना, तभी जाके ये रोजगार की स्थिति।
मतलब ऑर्गेनाइज सेक्टर में ऑटोमेशन का प्रॉब्लम है, स्मॉल सेक्टर में रोजगार की संभावना है, उसको विशेष तौर पर ध्यान, अनऑर्गेनाइज सेक्टर स्मॉल सेक्टर में
अनऑर्गेनाइज सेक्टर, हाँ। और इसमें एक चीज़ मैं जोड़ूंगा कि जो एमएसएमई सेक्टर है उसमें माइक्रो सेक्टर जो है वही अहम है, क्योंकि स्मॉल और मीडियम भी एक परसेंट है कुल, 99% तो माइक्रो सेक्टर है।
सबसे छोटे सेक्टर में सबसे ज़्यादा रोजगार है,
सबसे जो, जो कॉटेज सेक्टर है जो है वहाँ पे 97.5% एम्प्लॉयमेंट है, है ना। स्मॉल और मीडियम और लार्ज में इतना एम्प्लॉयमेंट नहीं है जितना कि माइक्रो, तो वहाँ पे उसकी समस्या हल करनी है। और आपके एजुकेशन, हेल्थ वगैरह में वहाँ पे बहुत एम्प्लॉयमेंट।
सबसे छोटे उद्योग पे सबसे बड़ा ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है।
जी हाँ,
हरवीर जी, आपको पता होगा, याद होगा, अप्रैल 2016 में इनाम इलेक्ट्रॉनिक नेशनल Agriculture मार्केट की शुरुआत की गई थी बहुत ज़ोर शोर से, और ये हमने समझा था कि इससे किसानों को मैक्सिमम संसाधन मिलेंगे, पैसा मिलेगा। मैं कल ही चेक कर रहा था आंकड़ा, इसमें एक करोड़ से कम उसके आसपास किसान रजिस्टर्ड हैं। एक करोड़ तो फिगर हुआ कि हमारे कुल किसानों को दस करोड़ भी मान लें तो दस परसेंट भी बात नहीं बनती। तो इनाम डेफिनेटली प्रेजेंस उसकी है, लेकिन खेतीहर को उसकी सही कीमत उपलब्ध कराने में अभी इसका बहुत सार्थक योगदान अभी दिखाई नहीं पड़ता। तो बात हम सुने 2022 में दोगुना हो जाएगा, तो इनाम को और कैसे इम्प्रूव करें, इनाम को और कैसे बेहतर कर सकते हैं ताकि कम से कम दोगुना नहीं तो उसके आसपास कहीं पहुंचे इनकम।
असल में एक तो बड़ी समस्या क्या होगी हमारे यहाँ, हम सारे सोल्यूशन टेक्नोलॉजी में ढूंढ रहे हैं।
ओके,
ठीक है, लगता है कि मोबाइल में ही सारी दुनिया बसती है और बड़ा बड़ा कहा भी गया। मेरे याद है जब digital India Indira Gandhi stadium में लॉन्च किया गया था तो क्या क्या बोला गया था जो है। तो सवाल ये है कि अभी उतना टेक्नोलॉजी की दरकार नहीं है।
okay,
आप तो किसान के खेत के एक दो किलोमीटर पे एक फिजिकल मंडी बना दो और वहाँ पे तय कर दो कि भाई एमएसपी से नीचे कोई नहीं खरीदेगा।
फिजिकल मंडी
तो क्योंकि एक बात बताइए मुझे कि एक तो वैसे भी इतना रेगुलेटेड है Agriculture मार्केट्स, ठीक है, पॉलिटिकली सेंसिटिव है, ठीक है, क्योंकि वहाँ से पैसा आता है, वहाँ से पॉलिटिकल फंडिंग होती है, तो जिन लोगों का वहाँ कब्जा है, जो कार्टेल है, उसको क्यों तोड़े सरकार या पॉलिटिशियन क्यों तोड़े?
हाईली सेंसिटिव है,
तो इसलिए अभी भी जो इनाम में जो है, इसमें आप इसमें अगर जाएंगे गहराई से तो आप देखेंगे इसमें जो उत्पादों को इनाम के थ्रू मार्केट किया जा सकता है वो कौन से उत्पाद हैं? किसी राज्य में दो उत्पाद हैं, किसी में एक उत्पाद है, किसी में बिल्कुल ही नहीं है। Agriculture में तो सैकड़ों उत्पाद है ना। तो जब तक स, या तो सभी कुछ आप उस प्लेटफॉर्म पर ले आओ, तो कोई भी किसान, जो किसान भिंडी उगा रहा है, जो टमाटर उगा रहा है, जो आलू उगा रहा है, जो चावल उगा रहा है, जो गेहूं उगा रहा है, किसान तो सब कुछ उगाता है ना, सबके लिए सुविधा हो, वो आए वहाँ पे। कितनी मंडियों में अभी जो है उसका जो क्वालिटी को चेक करने के साइंटिफिक जो इक्विपमेंट होने चाहिए और वहाँ पर जो एक्सपर्ट होना चाहिए ईमानदार तरीके से कि वो बताए कि इसकी क्वालिटी क्या है, कितनी मंडियों में वो लोग हैं। पहले तो राज्य सरकारों ने अनुमति ही नहीं दी है। तो मेरा मानना है कि इस तरीके के उपायों का ये नोशनल है, इससे तो बेहतर जो है, जो हमारे देश में जो डेयरी सेक्टर है और वो जो डेयरी इंडस्ट्री कोऑपरेटिव वाले अपने यहाँ पे अपने सेंटर पे लोग दूध कलेक्ट करते हैं और उसको वहाँ पे देख के बताते हैं कि आपको ये दाम मिलेगा और फिर पेमेंट उसको चला जाता है, तो वो ज़्यादा कारगर है।
कोऑपरेटिव वाला
ये तो शोशेबाजी है। इसमें ये ज़रूर है कि सरकार ने कहा, केंद्र ने कि हम राज्यों को इतना पैसा देंगे, उतना देंगे, बट किसी का इंटरेस्ट नहीं है।
मतलब कोऑपरेटिव मॉडल और जो टेस्टेड मॉडल है उसमें
तो बिल्कुल इसका उपाय एक ही है कि आपको किसानों को संगठित करके उनके ग्रुप बनाइए, आप उनके कोऑपरेटिव बनाइए और उनको फैसला लेने का मौका दीजिए। और ये जो बिचौलिया ट्रेडर है तभी वो कमज़ोर होगा। आप ये देखिए, जहाँ वो कमज़ोर है वहाँ किसानों को बेहतर पैसा मिल जा रहा है, जहाँ वो कमज़ोर नहीं है, हम कितना भी कहें, जैसे मैं दो उदाहरण देता हूँ आपको, एक तो जैसे गन्ने का है और एक दूध का है। जहाँ दूध में कोऑपरेटिव सक्सेसफुल है, हम लोग यहाँ पे दिल्ली में जो चौवन रुपया दे रहे हैं, वो गुजरात के किसी किसान को उसका चालीस रुपया मिल जा रहा है।
मिल जा रहा है।
लेकिन जहाँ कोऑपरेटिव नहीं है, जो दिल्ली के बगल में सहारनपुर है, वहाँ किसान को बाईस रुपये मिल रहा है, उसका आधा। फिर इसी तरीके से जो शुगर केन है, भले ही उसको पेमेंट का क्राइसिस आ गया, वो सब चीज़ें हैं, लेकिन कम से कम जो एक दाम है, जो एक रेगुलेटेड है, जो कानून के तहत है, वो लड़ाई चलेगी कि मिले नहीं देना चाहती, समय पे नहीं देना चाहती, लेकिन अगर 315 तय किया तो 315 यूनिफॉर्मली हर किसान को मिलेगा पूरे राज्य के। तो ये जो चीज़ें हैं, क्योंकि वहाँ पर भी कोऑपरेटिव मूवमेंट शुरू हुआ, फार्मर्स कोऑपरेटिव थी, लेकिन अब क्या है कि अभी आने वाले दिनों में जो मैं बता रहा हूँ, हमारे आपके जो दर्शक हैं उनको शायद इस बात को एक जानकारी है उनके लिए कि ये जो कोऑपरेटिव सेक्टर है हमारा, जहाँ जहाँ उसने अच्छा किया और कुछ नतीजे दिए, उस कोऑपरेटिव सेक्टर को कमज़ोर करने के लिए, उस पर बाबुओं का कब्जा करने के लिए और पॉलिटिकली उसको स्ट्रेंगल, उसका गला घोंटने के लिए नए सुधारों का सिलसिला अगले महीने दो महीने में शुरू होने वाला है। वो सब तैयार नीति आयोग टाइप की जो एक मंडली है, उसने जो है उन्होंने कुछ ऐसे प्रस्ताव तैयार किए हैं और उन प्रस्तावों में जब चर्चाएं हुई कोऑपरेटिव के प्रतिनिधियों को छोड़ के उनका नगण्य प्रतिनिधित्व उस मीटिंग में था, बाकी सबका प्रतिनिधित्व उस मीटिंग में था जिसमें ड्राफ्ट तैयार किए जा रहे हैं। तो जो कुछ बेहतर हो रहा है उसको और बेहतर करना चाहिए। और हम लोग कहते हैं कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करना है और मैक्सिमम गवर्नेंस मिनिमम गवर्नमेंट करनी है, तो आप गवर्नमेंट को मत बढ़ाइए, नहीं तो किसानों को और तकलीफ होने वाली है।
नहीं, इनाम से आपका आशा है कि वो बहुत तकनीक में सारे हल ढूंढना ठीक नहीं है सर। और इसमें एक आंकड़ा और मेरे पास है कि मंदी दरअसल सिर्फ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में ही नहीं है, बल्कि एक आंकड़ा और मेरे पास 2018-19 में जो साज सामान का हम एक्सपोर्ट करते हैं वो करीब आठ परसेंट की ग्रोथ शो कर रहा है। पिछले साल 2017-18 में करीब दस परसेंट से ऊपर था। एक समस्या और आती है कि आजकल एक चर्चा और है कि हम मिडिल इनकम ट्रैप में जाने वाले हैं, हम बहुत हम चीन जितने बड़े ना हो पाएंगे, हद से हम साउथ अफ्रीका ब्राज़ील जितने हो पाएंगे। अगर हमें चीन जितना बड़ा बनना है तो एक्सपोर्ट बढ़ाने हैं, एक्सपोर्ट की मंदी को रिवर्स करना है। लेकिन इस मुल्क में आप देखें लैंड बहुत महंगी है और कॉस्ट ऑफ कैपिटल बहुत महंगी है, तो इन चुनौतियों का सामना करते हुए एक सुस्त ग्लोबल Economy में एक्सपोर्ट कैसे बढ़ाया जा सकता है?
देखिए, ये जो कहना कि हम एक मिडिल इनकम कंट्री के ट्रैप में हैं, ये अपने आप में मैं नहीं मानता हूँ कि ऐसी बात सही है। हाँ, अगर आपके यहाँ आज समस्या क्या है, असंगठित क्षेत्र की आमदनी गिर रही है, तो अपने आप डिमांड कम होगी, तो फूड की डिमांड कम हो जाएगी, तो फार्मर को क्राइसिस होगा, कंज्यूमर गुड्स की डिमांड कम हो जाएगी, तो उस उस सेक्टर में डिमांड। तो अगर आप इंटरनल डिमांड बढ़ाएंगे, है ना, जैसे आमदनी बढ़ेगी असंगठित क्षेत्र की, तो अपने आप ग्रोथ उसमें चलती रहेगी। उसमें ये कहना कि कैपिटल बहुत महंगा है, इंटरेस्ट रेट हाई हैं, ये सारी बातें बाद की हैं। पहले तो डिमांड बढ़ाइए। अभी आपका कैपेसिटी यूटिलाइजेशन जो आरबीआई के आंकड़े हैं उसके अनुसार आपका कैपेसिटी यूटिलाइजेशन अभी पचहत्तर परसेंट के करीब है, तो इन्वेस्टमेंट क्यों बढ़ेगा? जब इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ेगा तो रेट ऑफ ग्रोथ नहीं बढ़ेगी। जो हमारा इन्वेस्टमेंट पीक किया था दो हज़ार बारह तेरह में, वो किया था छत्तीस सैंतीस परसेंट पे, वो आज तीस बत्तीस परसेंट पे है, वो बढ़ नहीं रहा है। और क्यों बढ़ेगा जबकि आपके स्पेयर कैपेसिटी है, तो आप ये इन्वेस्टमेंट उतना नहीं करेंगे जितना आप कर, कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो डिमांड बढ़ाने की ज़रूरत है। डिमांड बढ़ाने के लिए असंगठित क्षेत्र पे अगर आपका जो तवज्जो होगा तो डिमांड बढ़ेगी, एजुकेशन वगैरह पे होगा तो उससे डिमांड बढ़ेगी। तो ये डिमांड की समस्या है ना कि ये। दूसरी बात कहा जाता है कि एक्सपोर्ट सेक्टर है ना, तो जैसे आपने सही कहा, इस समय तो इतना इंटरनेशनल क्राइसिस है, ट्रेड वॉर है, हाँ, फिर जितने भी पेट्रोलियम कंट्रीज़ हैं वहाँ पे क्राइसिस है, वो चाहे ईरान में देख लीजिए, वो चाहे इराक में देख लीजिए, लीबिया में देख लीजिए, यूक्रेन में देख लीजिए, रशिया को जो किया गया, वेनेजुएला में जो वो आ, सवाल उठ रहे हैं। तो जब ऑयल क्राइसिस है तो उससे जो सारी दुनिया में क्राइसिस है, ब्रेक्सिट की वजह से यूरोप में क्राइसिस है, तो जब इतने बड़े सेक्टर्स में जब समस्या है तो आप इस समय ये सोचें कि आप एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा लेंगे तो वो नहीं होगा, थोड़ा बहुत तो बढ़ा सकते हैं आप, है ना, लेकिन कोई ऐसा नहीं कि आप बहुत दूसरी बात यह कि इंटरनल मार्केट को आप पहले लीजिए, और इसीलिए मेरा मानना है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट इतना अहम नहीं है जितना कि इंटरनल इन्वेस्टमेंट, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आपके टोटल इन्वेस्टमेंट का सात आठ परसेंट है, तो अगर आपका बानवे परसेंट सही नहीं है तो सात आठ परसेंट उसको नहीं रिप्लेस कर सकता है। तो आपको इंटरनल मार्केट बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पे करेंगे तो ये मिडिल इनकम ट्रैप वाली बात भी नहीं रहेगी, आपका ग्रोथ होगा। आज के इंटरेस्ट रेट पे ही जब लोग इन्वेस्ट करेंगे अगर डिमांड बढ़ेगी, अगर डिमांड नहीं होगी तो इन्वेस्ट क्यों करेंगे? इंटरेस्ट रेट आप घटा भी देंगे तो भी नहीं होगा। अब जैसे कि ब्रिटेन और अमेरिका वगैरह में तो इंटरेस्ट रेट आधा परसेंट एक परसेंट चलता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट होता है, है ना। लेकिन अगर बढ़ भी जाएगा तो ऐसा नहीं कि वो इन्वेस्टमेंट गिर जाएगा जब तक कि प्रॉफिट आप कमा रहे हैं। तो इसलिए मेरा मानना है कि इंटरनल डिमांड सबसे बड़ी समस्या है।
मूल मसला मांग का है, मांग होगी तो लोग इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट हो तो प्रॉफिट भी आएगा। तो मूल मसला मांग क्रिएट करने का है। इसमें एक मसला और आता है, खेती की बात जब अक्सर करते हैं हरबीर जी, तो एक सुझाव ये भी आता है कि भाई अगर घर में दाम सही नहीं मिल रहे हैं तो एक्सपोर्ट करना शुरू करो। तो खेती में एक्सपोर्ट कहाँ और कैसे संभव है?
नहीं देखिए, एक्सपोर्ट का तो मसला सीधा है, डिमांड सप्लाई का है। दुनिया में कौन सी कमोडिटी का कितना उत्पादन है और कितनी खपत है, उसमें आपको देखना पड़ेगा। अब मान लिया हमारे पास चीनी का इतना उत्पादन हो गया, हमारे स्टॉक्स भरे पड़े हैं, तो हम उसका लोग कहेंगे साहब एक्सपोर्ट कर दीजिए। एक्सपोर्ट कहाँ करें, क्योंकि पूरी दुनिया में उसकी खपत से ज़्यादा उत्पादन है। जो बाज़ार में दाम यहाँ पे आ, हमारे तीस पैंतीस रुपये का दाम है, अगर हम निर्यात करेंगे तो हमें बाईस रुपये मिलेगा। तो बाईस वो सोचेगा छः महीने बाद यही तीस रुपये ले लूँगा तो बाईस रुपये में एक्सपोर्ट क्या करेगा। सरकार ने इंसेंटिव दिया तब भी एक्सपोर्ट नहीं हो पाया। और इस तरह की कहानी बाकी उत्पादों में भी है, जो Agriculture प्रोड्यूस है उसमें भी है। तो इसलिए निर्यात के बाज़ार में जाके इतना आसान नहीं है। फिर आप हम लोगों का जो Agriculture एक्सपोर्ट था वो काफ़ी बढ़ गया था, उसमें करीब बीस पच्चीस फीसदी की गिरावट आई है। एक नया रास्ता खुला था हमारे यहाँ मीट एक्सपोर्ट का, वो सरकार के नीतिगत फैसले या कुछ पॉलिटिकल डिसीजन की वजह से वो सारा ठप हो गया या उसमें बड़ी तेज़ी से गिरावट आई, तो वो भी Agriculture एक्सपोर्ट में काउंट होता था। तो सवाल है कि आपको ये आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कौन से मार्केट है। कुछ क्या है कि आपको कंटिन्यूटी चाहिए। अगर आप किसी देश को या कुछ आप ग्राहकों को आप कोई चीज़ लगातार निर्यात करते हैं तो आपका एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप होता है, आप उसको एश्योर करते हैं कि आप हमेशा उसको निर्यात करेंगे। लेकिन हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या आती है कि अगर ज़रा सा दाम किसी चीज़ का देश में बढ़ जाता है तो कॉमर्स मिनिस्ट्री की लॉबी इतनी सक्रिय हो जाती है, वो तुरंत आपके एक्सपोर्ट को ओवरनाइट बैन करते हैं। कई बार तो शिपमेंट पड़े रहते हैं पोर्ट के ऊपर और उस वक्त बैन हो जाता है। तो ये जो अनसर्टेनिटी है पॉलिसी में, एक्सपोर्ट पॉलिसी में, खासतौर से Agriculture को लेके, तो ये ये अनिश्चितता भी उसमें नेगेटिविटी की तरफ ले जाती है।
नीतिगत नीतिगत अनिश्चितता।
और हम लोग कुछ इस तरह के मार्केट्स आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, क्योंकि एक रीज़न ये है कि Agriculture कमोडिटीज़ में एक टाइम में काफ़ी सारा हेज फंड वगैरह इन्वेस्ट करते थे और वो इसलिए करते थे कि उनको स्पेकुलेटिव इनकम वहाँ पे होती थी। वो हो गया है बंद। वो तो आपका सोयाबीन हो, वो आपका शुगर हो और कुछ कमोडिटीज़ हो, वो उनसे बाहर निकल गया। अब उसमें उनका इंटरेस्ट नहीं है। तो जब पैसा, क्योंकि पैसा लगाने वाला भी तो चाहिए ना आपको वर्ल्ड प्राइस वोलेटिलिटी के लिए, वो निकल गया है। तो दूसरे कई बड़े देश जो Agriculture में बहुत सरप्लस हैं, वो ब्राज़ील हो, वो कुछ मामलों में अमेरिका हो, इवन ऑस्ट्रेलिया हो, या आपका और हमारे एशियन कंट्रीज हो, वो बहुत एग्रेसिव है। तो इसलिए वो मार्केट में हम लोग उस तरीके से कम्पीट करना बड़ा मुश्किल है।
मतलब कृषि निर्यात से हम निकट भविष्य में उम्मीद नहीं कर सकते। बहुत सार्थक चर्चा रही और इसका सोल्यूशन, इसका रास्ता जो समझ में ये आया कि तीन बातें बहुत साफ चर्चा में हुई। एक, कृषि का मसला हो, कर संग्रह का मसला हो, रोजगार का मसला हो, चुनौतियाँ इतनी बड़ी हैं कि रास्ते बहुत आसान और सीधे सहज नहीं हैं। नंबर दो, स्मॉल सेक्टर, डॉक्टर साहब आपने बार बार कहा कि स्मॉल सेक्टर को जब तक विशेष ध्यान नहीं दिया जाएगा, बहुत छोटे सेक्टर पर हम ध्यान नहीं देंगे तब तक चीज़ें सॉल्व होने वाली नहीं हैं।
माइक्रो एंड स्मॉल।
और तीसरी बात जो आप बहुत लगातार हर बार बहुत जोरदार तरीके से कहते हैं कि सात परसेंट ग्रोथ भी सात परसेंट ना होकर एक परसेंट है, यानी जितनी हमें समस्याएं दिखाई पड़ रही हैं समस्याओं से कहीं ज़्यादा हैं। उम्मीद करते हैं कि अगले साल या अगले महीने हम डिस्कस करें तो कुछ और बेहतर आंकड़ों के साथ बैठें। नमस्कार, धन्यवाद।